हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब मेरे सभी प्यारे प्यारे व्यूवर्स का फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टूरिस्ट फेवरेट में आस्ता और उल्लास का केंद्र है नांदेड का माहूर गाओ माहूर किला महाराष्ट का एक महान तीर्थस्तल और शक्तिपिट भी माना जाता है यह शहर प्रकृतिक सुन्दर्ता में एक पहाड़ी पर स्थित है साथ ही माहूर शहर पहाडों और घने जंगलों से घिरा हुआ है तो आईए इस वीडियो में जानते हैं माहूर गड के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे माहूर कड कैसे पहुचना है अगर आप सडक मार्क से आ रहे हैं तो महाराष्ट के नांदेड जिले में स्थित माहूर किला आसपास के अनेख शेहरों से सडक मार्क से जुड़ा हुआ है। किले तक बस से पोशने के लिए सबसे पास का बस्टैंड माहूर है। माहूर पस्टेंड से दो किलोमेटर दूर राष्ट्रकुट काल के समय की पाहडी को काट कर निर्मित दो हाथी नुमा गुफाय देखने को मिलती है राजय परिवन की बसे और अनेक नीजी वाहन मुंबई, पूने, हैदराबाद, आदी शेहरों से नांदेड के लिए नियमित रूप से चलती है और अगर आप रेल मार्क से आ रहे हैं तो नस्दी की रेल्वे स्टेशन किनवर्ट है इसके अलावा नांदेड अनेक पड़े शेहरों से रेल मार्क से जुड़ा हुआ है और अगर आप हवाई मार्क से आ रहे हैं तो सबसे निकट हवाई अड़ा नांदेड है अगर आपके शेहर से आपको डारेक्ट नांदेड के लिए फ्लाइट नहीं मिलती हैं तो आप मुंबई ये नाकपूर का ओप्शन भी ले सकते हैं अब बात करते हैं वहां ठहरने की रेणुका टेमपल और माहूर के ले आसपास के क्षेतर में रहने और खाने पिने के लिए हर दरजे के होटेल और लॉज उपलब्द है माहोर के नाम से जाना जाने वाला माहूर गाव महराष्ट के मराठवाडक शेतर में नांदेड जिले के किन्वट शहर से 48 किलोमेटर उत्तर पच्छी में बसा है पहले माहोर एक बड़ा शहर था और दक्षणी बेरार का एक राज्य भी था यहाँ सयादरी पहाडियों के पूर्वी छोर पर एक बहुत पुराना किला है जिसे माहूर किले के नाम से जाना जाता है ऐसा माना जाता है कि यह किला यादवो की शाशन काल में बना है इसके बाद इस किले पर कई शाशकों ने शाशन किया जैसे गोंडा, ब्राम्हन, आदिल शाही और निजाम शाही सबसे अंतमे मुगलों और उनकी जागिरदारों का इस पर शाशन रहा यह किला तीनों और से पैनगंगा नदी से घिरा हुआ है माहूर किला आसपा स्थित दो पहाडियों के शिखर पर बना है इसमें दो मुख्यदवार है, एक दक्षन की और है और दूसरा उत्तर की और है किले के हाला तब दैनिय हो गई है लेकिन उत्तर की दिशावाला दौर फिर भी ठिक ठाक स्थिति में है किले के अंदर एक महल, एक मस्जीद, एक अन्नभंडार, एक शास्त्रागार आदी बने हुए है हाला कि अभी एक खंडर हो चुके है किले के मद्धे में एक बड़ा सा टैंक है जिसे आजला तालाब भी कहते है डेकन के उत्तर में मुख्य रास्ते पर स्थित होने के कारण माहूर का एक लंबा इतियास है यहां बहुत सारे ऐसे प्रमान हैं जो यह दिखाते हैं कि माहूर जिसे प्राचिन काल में मातापूर कहते थे जो सत्वन्ष और राष्टकूट के समय एक पहूधी महतोपूर्ण स्तान था पास की पहाड़ी पर यादव नारेश ने रेणू का मंदिर का निर्मान करवाया गोंड शाषन की समापती के बाद पंद्रावी सदी में माहूर ब्रामणों के कबजे में आ गया और उन्होंने एक राज्य बनाया सोलवी शतापदी में सामरिक दुरुष्टी से मुख्य केंदर में बने माहूर में निजाम शाही, आदिल शाही और इमाद शाही शाषकों की बीच जड़ब होना शुरू हो गई इसके बाद सत्रवी सदी की सुरुवात में माहूर मुगल शाषकों का हिस्सा हो गया और अपने सुबेदार की बदोलत वे शाषन करने में सफल रहे जब शाहा जाहा ने अपने पिता जहागीर के खिलाब बगावती का तेवर अपना लिया तो उसने माहूर के लिए में पत्नी और बच्चों के साथ शरण ली इसमें शाहा जाहा का छे साल का बेटा औरंग जेब भी साथ था माहूर नांदेर शहर से लगबग 130 किलोमेटर तूर है पैनगंगा नदी माहूर श्क्षेतर के तीनों और बैती है यहां श्री रेणु का माता, अनुसिय माता और दत्तातरे प्रभू के मंदिर है इसके अलावा पंडव लेनी नामक एक एतियासिक इमारत भी है यहां एतियासिक इमारत बेहत खुबसूरत है चलिए जानते हैं रेणु का माता के मंदिर की कहानी महाराश्र में कुल साड़े तीन शक्ति पीठ है और माहूर उनमें से एक है यहां का मूल जगरुतिक पीठ माहूर की श्री रेणु का माता है यहां परशुराम की माता श्री रेणु का माता का मंदिर है पुराणों के अनुसार परशुराम की माता रेणु का माता ने सती की थी गुरु चरित्र में इस स्थान का बार बार उल्लेख मिलता है यह स्थान महाराश्र में कई भक्तों का कुल देवता है यहां दूर दूर से श्रद्धालू दर्शन के लिए आते हैं यहां हर नवरात्री पर भारी भीड होती है इसे स्री रेणुका देवी का मंदिर भी कहा जाता है जिसे देवगिरी के यादव राजा ने तेरावी शताब्दी में बनवाया था धार्मिक महतो के स्थान पारंपारिक रूप से हिंदू धर्म में स्रीक्षेत्र माहूर से जुड़े हुए है माहूर गाव से लगबग दो किलो मिटर की दूरी पर रेणुका देवी का मंदिर है जो एक पहाड़ी पर बना हुआ है देवगिरी के यादव राजा ने लगबग 800 साल पहले इसकी नीव रखी थी दशरा के अवसर पर यहां एक परवा आयुजित किया जाता है और देवी रेणुका की पूजा की जाती है मंदिर के चारों और घने जंगल है कभी कबार जंगली जानवरों को यहां घुमते हुए भी देखा जा सकता है माहुरकड दत्त मंदिर और अनुस्विया माता मंदिर से आसपास का क्षेतर बेहत खुबसूरत है दत्त त्रे का मंदिर माहुर से 6 मिल की दूरी पर एक चोटी पर स्तित है भक्तो का मानना है कि श्री दत्त त्रे का जन्म माहुर गड में हुआ था दत्त शिखर पर मूल मंदिर की लंबाई और चोड़ाई 10 से 12 फिट है मूल मंदिर 1297 में महंत मुकुंद भारती द्वारा बनवाये गया था माहुर से 6 किलोमेटर दूर अत्री रिशी महासती अनुसय माता का आश्रम और मंदिर है दत्तात्रे के मंदिर से 2 किलोमेटर की दूरी पर दक्षिन में वंदेव देवस्तान है जंगल में इसकी जड़े होने के कारण इस स्थान को वंदेव कहा जाता है यदु राज ने इस स्थान पर तपस्या की और दत्तात्रे भगवान को प्रसंन किया था तब दत्तात्रे भगवान ने 24 गुनों का वर्नांग किया था गैलास्टेक्री वंदेव से 1 किलोमेटर दूर है केलाश्टेक नी सयाद्री शेनी की सबसे उची पहाडी है और महान जागरूति का स्तान है इस स्तान पर दत्तात्रे भगवान की पादुगा भी है यहाँ वही पवित्र स्तान है जहां भगवान दत्तात्रे ने हरिया स्तान पर गोरक नात को दर्शन दिये थे अब उनकेश्वर भी देख सकते हैं उनकेश्वर गर्म पानी का जर्णा है जो पैनगंगा नदी के तड़ पर स्थित है माना जाता है कि यह प्राक्रूतिक जर्णा अद्भूत रसायनों से व्युक्त है जिससे त्वचा के अनेक रोग ठीक हो जाते है इसके अलावा दत्तात्रे मंदिर, अनुस्या मंदिर, देव देवेशोर मंदिर, परशुराम मंदिर, सर्वतिर्थ, मातरूतिर्थ, भानूतिर्थ, हाटी दरवाजा, बाल समुद्र, पांडव लेनी, महाकाली मंदिर, माहुर संग्राले, सोनापिर दरगा और वाटरफॉल आदि सब देख सकते हैं, तो फ्रेंड्स, यह थी माहुर कड की पूरी जानकारी, और इस जानकारी के अलावा माहुर कड के बारे में, अगर आप कुछ जानते हैं, तो हमें कमेंट में जरूर बताएं, और अगर आपको इस वीडियो से लिलेटेड कोई भी सवाल हो, तो हम कमेंट में जरूर बताएं, तो चलिए मिलते हैं फ्रेंड्स, एक और नहीं जानकारी के साथ अगले वीडियो में, अपना खयार रखें, स्वस्त रहें, खुश रहें, जै माता दी